namaskar doston, अगर आप लोग एक PF मेंबर है और आप लोगों को अचानक से पैसे की आवश्यकता है और आप लोग नौकरी करते हुए अपने PF अकाउंट से PF का पैसा निकालना चाहते हैं तो दोस्तों बिल्कुल सही video पे आप लोगों ने क्लिक किया है। क्योंकि दोस्तों आज के इस video में आप लोगों को बताऊंगा कि नौकरी करते हुए आप अपना PF का पैसा किस प्रकार से निकाल पाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा। और दोस्तों ये भी बताऊंगा कि अगर आप लोग PF का पैसा निकालने जा रहे हैं तो किन बातों का आपको ध्यान रखना है जिससे कि आपका क्लेम जल्द से जल्द सेटल कर दिया जाए। पूरी जानकारी आप लोगों को इसी video में देने वाले हैं, तो video को last तक देखिएगा बिना स्किप किए हुए। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन के बटन को दबाकर ऑन जरूर कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों जब भी हम EPFO से रिलेटेड कोई नया video अपने चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और दोस्तों video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप video को लाइक नहीं करते हैं तो video ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक नहीं पहुंच पाता है। अगर दोस्तों आप लोगों को लगता है कि इस video से आप लोगों को सोल्यूशन मिला है तो video को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों देर ना करते हुए video शुरू करते हैं और बताते हैं प्रोसेस।
दोस्तों अगर आप लोग भी नौकरी करते हुए PF का पैसा withdrawal करना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोगों को EPFO के लॉगिन वाली वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आप लोग को video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इस वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे अपना UAN number डालना है, पासवर्ड डालना है, कैप्चा डालना है और यहाँ पे साइन का ऑप्शन दिया गया है तो साइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके UAN से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालना है और कैप्चा को डालना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाता है। अब दोस्तों आप लोग PF का पैसा withdrawal करने जा रहे हैं तो उससे पहले आप लोगों को कुछ बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आप लोगों को चेक कर लेना है कि आपके PF अकाउंट में बैंक KYC अप्रूवल है या नहीं है। कैसे चेक करेंगे तो यहाँ पे मैनेज वाला ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे KYC वाले सेक्शन पर क्लिक कर लेंगे। KYC वाले सेक्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग चेक कर लीजिएगा कि आपका बैंक KYC अप्रूवल है या नहीं है। अगर दोस्तों आपका बैंक KYC अप्रूवल है तो, तो ठीक है, अगर अप्रूवल नहीं है तो आप लोगों को अप्रूवल करा लेना है। पहले KYC डालना है, उसके बाद अप्रूवल करा लेना है, उसके बाद आप लोगों को PF का पैसा withdrawal करना है। अब दोस्तों यहाँ पे लगा लीजिए आपका KYC अप्रूवल है तो आपका KYC अप्रूवल तो ठीक है। अब इस जिस बैंक का आपने KYC कर रखा है उस बैंक का चेकबुक या पासबुक आपके पास होना चाहिए, क्योंकि आगे जा चल के हमें वो अपलोड करना होगा, तो ये भी आपके पास होना आवश्यक है। अब चलिए दोस्तों आप लोगों को बताते हैं प्रोसेस कि प्रोसेस क्या है। तो दोस्तों अगर आप लोग भी नौकरी करते हुए PF का पैसा withdrawal करने जा रहे हैं तो यहाँ पे आप लोगों को ऑनलाइन सर्विस का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे क्लेम 3190 10 C 10 D करके ऑप्शन है, इसको ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। जब दोस्तों इस ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिएगा उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को बैंक अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो आप लोग वही बैंक अकाउंट नंबर डालना है जिस बैंक का आपने KYC कर रखा है, उसी बैंक का अकाउंट नंबर यहाँ पे डालिएगा और वेरीफाई का ऑप्शन दिया गया तो वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पूछेगा यस या नो, तो यहाँ पे यस कर दीजिएगा। यस करने के बाद नीचे को रहेंगे तो यहाँ पे प्रोसेड फॉर ऑनलाइन क्लेम का ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
अब दोस्तों यहाँ पे I want to apply for का ऑप्शन दिया गया है, तो सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोगों को form 90, form ten C, scheme certificate और यहाँ पे PF एडवांस 31 देखने को मिलेगा। दोस्तों मेरे केस में यहाँ पे ये सारा फॉर्म खुल रहा है क्योंकि मैंने डेट ऑफ एग्जिट मेंशन कर रखा है, अपने PF अकाउंट में नौकरी छोड़ रखा है, इसलिए ये सारा ऑप्शन देखने को मिल रहा है। आप अगर नौकरी कर रहे हैं और नौकरी करते हुए PF का पैसा withdrawal कर रहे हैं तो आप लोगों को केवल एक ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, PF एडवांस फॉर्म 31, यही ऑप्शन आप लोगों के सामने शो होगा। तो इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट सर्विस का ऑप्शन देखने को मिला, इस पर क्लिक करेंगे और जिस भी मेंबर आईडी से आप PF का पैसा निकालना चाहते हैं उस मेंबर आईडी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों को बताना है कि किस पारा के तहत आप PF का पैसा withdrawal करना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पे एडवांस के रूप में अगर आप PF का पैसा withdrawal कर रहे हैं तो एल एन एस पारा के तहत ही withdrawal कीजिएगा। अब दोस्तों ये पूछ रहा है कि आप लोग यहाँ पे कितना रुपये निकालना चाहते हैं, तो आप लोग जितना रुपये आप निकालना चाहते हो यहाँ पे अमाउंट डाल दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपना एड्रेस डाल देना है। एड्रेस डालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इस upload scan chequebook and passbook. दोस्तों मैंने पहले बताया था कि जिस बैंक का आपने KYC किया है उस बैंक का चेकबुक या पासबुक आपके पास होना चाहिए, क्योंकि उसका कॉपी यहाँ पे अपलोड करना है। और अपलोड करते समय यहाँ पे देख सकते हैं इसका साइज जो है जेपीजी में होना चाहिए और 100 के बी कम से कम होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 500 के बी होना चाहिए। इसके बीच में अगर होगा तो ये अपलोड लेगा, नहीं तो अपलोड नहीं लेगा। तो चलिए कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सारा डिटेल भर लिया है और यहाँ पे व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है। क्लियर यहाँ पे फोटो जो अपलोड कीजिएगा चेकबुक या पासबुक का बिल्कुल क्लियर साफ अपलोड कीजिएगा। अब दोस्तों नीचे की ओर आएंगे, नीचे की ओर यहाँ पे टिक लगाएंगे। टिक लगाने के बाद दोस्तों जैसे टिक लगाएंगे दोस्तों, टिक लगाने के बाद यहाँ पर आता है गेट आधार OTP, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर एक OTP सेंड कर दिया जाएगा। उस OTP को दोस्तों यहाँ पे एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ पे validate OTP and submit claim वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपका क्लेम सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। क्लेम सबमिट होने के बाद दोस्तों आपका क्लेम PF ऑफिस तक पहुंच जाएगा और PF ऑफिस द्वारा चेक किया जाएगा। अगर सब कुछ डिटेल सही पाया जाता है तो आपका क्लेम एक हफ्ते के भीतर ही आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। दोस्तों कई बार केस में ऐसा होता है कि एक या दो दिन के अंदर में क्रेडिट कर दिया जाता है। कई बार ऐसा होता है कि लेट भी हो जाता है, क्योंकि हो सकता है कि PF ऑफिस के पास काम ज़्यादा हो तो उसकी वजह से लेट हो जाता है। कई बार जल्द से जल्द सेटल कर दिया जाता है। तो आप लोग घबराने की जरूरत नहीं है, कम से कम 10-15 दिन का वेट कीजिएगा। इसके बीच में ही आपका क्लेम आपके PF अकाउंट से कटकर आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो दोस्तों ये थी जानकारी जो आप लोग को बताना था। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।